दुनिया की सबसे उंची स्टैचू, स्टैचू आफ यूनेटी हो या दुनिया का सबसे बड़ा स्टेडियम, डेली का फेमस लोटस टेंपल हो या इंडिया के मेजर एरपोर्ट्स इन सबी के साथ कई और कॉंपलेक्स प्रजक्ट को इंडिया के साथ दूसरे फॉरेंग कंट्रीज में भी पूरा करके आज लार्सन एंटूबरो एंजिनियरिंग और कंस्रक्शन के फील्ड की ग्लोबल लीडर्स में से एक है 1938 में दो यूरोपेन इंजिनियर्स द्वारा स्टार्ट होने से लेकर आज इंडिया की टॉप कंपनीज में से एक बदन तक के इस जोर्नी में लार्सन एंटूबरो को कई प्रॉबलम्स और अबस्टेकल्स का सामना करना पड़ा और इसी बिच कंपनी के साथ कई जैसे लोग भी अक्वायर ने कर पाए उसके रियल ओनर्स आज कौन है जानने के लिए वीडियो के एंड तक बने रहे विद केसे एंड चिल्स तो कहानी की शुरुवात होती है डुबई के एक बड़े एनराय बिजनसमैन मनोहर उर्फ मनु छाबरिया के साथ अगर आपको इनके बारे में पता ना हो तो इनके एक इंट्रेस्टिंग से बैक स्टोरी बता दे जहां इन्होंने परिशान किया था विजे मालिया को हाँ वही दे किंग ऑफ गुड टाइम्स आपको यह तो पता ही हुआ कि किस तरह विजे मालिया इंडिया की लिकर और एलकॉहल के बि हो गए पर यह कब विजे मालिया पर ही उल्टा पड़ गया उन्हें पता तक नहीं चला है करने की याड में मनुचाबरिया ने खुद शौवल इसको अक्वायर कर लिया और विजे मालिया सिर्फ देखने रह गए तो अब जो इंसान विजे मालिया तक के साथ खेल जाए व 1.5% स्टेक भी उनके हाथ में रहना लार्सन एंटूबरों के लिए एक खत्री का साइन था इसी खत्री को देखते हुए लार्सन एंटूबरों के उस टाइम के चेर्मेन एन्नेम देसाई ने हेल्प लेनी की सोची इंडिया के रिचस्ट फैमिली अंबानी से उन्होंने ध स्टेक खरीद लिया देख कर तो लगता है कि एलेंटी के प्रॉब्लम्स के लिए कितना अच्छा दी एंड है बट असली कहानी तो यही शुरू होती है लार्सन एंटूबरों में स्टेक करीदने के बाद धिरूबाय अंबानी ने कंपनी के बोर्ड मेंबर्स में अपनी ज कंस्ट्रक्शन कर रही थी और इसके साथ ही कंपनी के पास काफी अच्छा खासा कैश फ्लो भी था धिरूबाय अंबानी ने लार्सन एंटूबरों के चैर्मेन रहते हुए रिलाइंस इंडर्स्ट्रीज को 570 क्रोर का सप्लाय क्रेडिट दिया सिंपल वर्ड में सप्लाय क इसके साथ ही उन्होंने लार्सन एंटूबरों के कैश का यूज करते हुए रिलाइंस इंडर्स्ट्रीज के शेर की वैल्यू बढ़ जाए तो अब जहां पूरी सिच्वेशन अंबानी इसके कंट्रोल में थी वहां ऐसा क्या हुआ कि एलेंटे उनके हाथ से चूटने लग 59 के एलेक्शन में राजिव गांधी की कॉंग्रेस पार्टी हार जाती है और फिर पावर में आती है जनता दल वेपी सिंग इंडिया के नए प्राइम मिनेस्टर बनते हैं और क्योंकि वह किसी बिजनस एंटिटी के फ्रेंड नहीं थे वह अंबानी के इस और गेम पर रोक अब भी कंपनी के बोर्ड मेंबर्स रहते हैं धिरुबाय अंबानी के लासन अन्टूबरो को छोड़ने के बाद नए चैर्मेन बनते है डियन घोष्ट जो पहले SBI के चैर्मेन भी रह चुके थे डियन घोष्ट के लीडर्शिप में जो सप्लाइस क्रेडिट रिलैंस इं नहीं कर पाती और इसलिए 1990 में उन्हें रिप्लेस करते हैं चंद्रशेखर चंद्रशेखर का अंबानीश के साथ काफी अच्छा कनेक्शन होता है जिसका रिजल्ट यह निकलता है कि डियन घोष्ट को एलेंटी से रिजाइन होने के लिए कहा जाता है ऐसे ही कई पॉलिट जनरल मीटिंग बुलाई जाती है जिसमें यह डिसेजन लेना था कि अंबाने इसको वापिस से लासने टूबरो में एंट्री दिया जाए वही पॉलिटिकल आस्पेक्स की बात की जाए तो उस टैम पर नैशनल मीडिया इस केस को काफी बड़े लेवल पर कवर कर रही थी प्रिनी रीजन्स के चलते प्राइम मिनिस्टर राव ने खुद को इस पूरे केस से दूर रखा इसके साथ है फैनाइन्स मिनेस्टर मनमोहन सिंग के ओर्डर के चलते लाई सी ने जो एक्स्ट्राइडिनरी जनरल मीटिंग बुलाई गई थी उससे उस टाइम के लिए कैंस नहीं था अगले 10 सालों के लिए अंबाने इस लासन और टूब्रो के पैसिव इंवेस्टर बने रहे जिसके बाद 2001 में एक शॉकिंग एकसिट लेते हुए उन्होंने अपना 10.5% स्टेक अधित्य बिर्ला ग्रूप की कंपणी ग्रासिम को बेच दिया यह स्टैप इसलिए शॉकिंग था क्योंकि ग्रासिम सिमेंट इंडर्स्री में लासन और टूब्रो का एक बड़ा कॉम्पेटिटर था इस तरह एलेंटी के सामने एक और बड़ा चैलेंज आ गया था लेकिन अब लासन और टूब्रो अपने नए लीडर अनिल मनिभाय नायक के साथ इस चैलें अपने कंट्रोल में लेले अनिल नायक की लीडर्शिप ने उनके एंपलोईस के अंदर एक नया जोष भर दिया जिसके बाद लासन और टूब्रो का एंपलोईस ट्रस्ट फॉर्म हुआ इसी तरह अनिल नायक ने बिल्ला गुरुप को लासन और टूब्रो में एंट्री ल तो इस तरह लासनन टूब्रो चावरियास से अंबानिस और फिर अंबानिस से बिरला के हातों से बचते बचाते हुए आखिर कार एक सक्सेस्वल एंटिटी बन पाई आज भी L&T का वो Employees Trust Company के स्टेक का एक important percentage hold करता है हो सकता ये पूरी स्टोरी देखने के बाद आपके मन में इन बड़े corporate companies के लिए एक negative image बना हो और लग रहा हो कि कैसे L&T को एक victim बनके इन सब का सामना करना पड़ा वैल इनी thoughts के related अगर कहा जाए तो इस पूरे incident के कुछ सालों बाद लासन एंट उबरो बहुत ही अच्छा perform कर रहा था और उनके पास काफी cash available था और इसी cash को उन्होंने माइंटरी नाम के एक software company में invest किया इसके बाद और भी sources से इस company के shares acquire करके उन्होंने इस company का hostile decover कर लिया तो अब इस पूरे situation को देख कर क्या हम किसी company या corporate pair को सही या गलत ऐसे judge कर सकते है well no देखिया ये corporate world ऐसे कई rules और systems के base पर काम करता है और ऐसे cases यहाँ daily होते रहते है as an outsider in companies के अंदर क्या और किस condition में हो रहा है यह जाने बीना कोई भी judgment देना ठीक नहीं होगा हम तो बस इन cases को study करके अपने knowledge को और थोड़ा सा बढ़ा सकते है well finally जो support विजय मालिया मनुचाबरिया से expect कर रहे थे वैसा ही support हम भी आप से expect कर रहे है अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज अपने views कॉमेंट्स में शेर कीजिए ऐसा ही interesting business case study के साथ हम जल्द ही मिलेंगे children subscribe and be with cases and chills